हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सूरज कुमार तिवारी, आपको स्वागत है जय हो फैंटेसी चैनल में। आज हम बात करने वाला AZA vs RUR team के बारे में। मैच स्टार्ट होने में अभी भी ten hours thirty three minutes है। इंडिया का टाइम का अनुसार देखा जाए तो आज रात आठ बजे को मैच स्टार्ट होगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। उससे पहले पिच बैलेंस के बारे में बात करा जाए तो ये पिच फास्ट बॉलिंग के लिए सपोर्ट करेंगे और एवरेज स्कोर के बारे में बात करा जाए तो 90 टू 100 बनेंगे दोस्तों। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। अगर बाय मिस्टेक डिस्क्रिप्शन से मेरा टेलीग्राम चैनल शो नहीं होता तो आप टेलीग्राम में जाके आप टेलीग्राम में जाके इस तरह at the rate Jai Ho fantasy search करने से मेरा टेलीग्राम चैनल शो हो जाएगा। कुछ बंदे ने मेरा टेलीग्राम चैनल का नाम से फेक अकाउंट बनाया दोस्तों, आप उसमें भूल से भी ज्वाइन मत होना, वो आपको फेक टीम देगा और ये फेक अकाउंट भी है जिसपे फोर सिक्सटी सब्सक्राइबर्स दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, उसमें ज्वाइन होना। ये दोनों अकाउंट्स में भूल से भी ज्वाइन मत होना, ये फेक अकाउंट भी और ये आपको ये फेक टीम देगा। इसी तरह आपको लाइनअप अनाउंस होने के बाद मैं टीम दूंगा दोस्तों। जो मैं आपको टीम दूंगा आप head to head three spot, four spot और फाइव स्पॉट्स में ट्राई करने से आप हंड्रेड परसेंट विन होंगे। अब तक आप जितने लॉसेस हुए वो मेरे टेलीग्राम चैनल कवर कर देगा। चलिए दोस्तों, लेट नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले विकेट कीपर, विकेट कीपर में देखा जाए तो मैंने एक विकेट कीपर को लूँगा एस उसफ। एस उसफ ने लास्ट मैच में दस बॉल पर ग्यारह रन मारा था। मैंने विकेट कीपर में एक विकेट कीपर को पिक कर लिया। और बैट्समैन में देखा जाए तो के किल्ली, हैच बाहर, हैच रिजवान, एम अली। मैंने बैट्समैन में चार बैट्समैन को पिक कर लिया दोस्तों। आप इनका स्टार्स देखते हैं। के किल्ली, के किल्ली ने लास्ट मैच में थर्टीन बॉल्स पर थर्टी टू रन्स मारा था। और हैच बाहर, हैच बाहर ने लास्ट मैच में फाइव बॉल्स पर एट रन्स मारा था दोस्तों और दो ओवर डाल के दो विकेट लिया था। लास्ट मैच में कमाल का बॉलिंग किया था दोस्तों हैच बाहर ने। और हैच रिजवान के बारे में बात करें तो हैच रिजवान ने लास्ट मैच में इलेवन बॉल्स पर थर्टीन रन्स मारा था। और एम अली, एम अली के बारे में बात करें तो एम अली ने लास्ट मैच में नाइन बॉल्स पर सेवन रन्स मारा था और दो ओवर डाल के दो विकेट लिया था दोस्तों। लास्ट मैच में कमाल का बॉलिंग किया था एम अली ने। मैंने बैट्समैन में चार बैट्समैन को पिक कर लिया हूँ। अब ऑलराउंडर में देखा जाए तो एम खान, डब्ल्यू अली और एम नदीम को। मैंने ऑलराउंडर में तीन ऑलराउंडर को पिक किया, इनका स्टार्स देखा जाए तो एम अली, एम खान, एम खान ने लास्ट मैच में तीन बॉल पर एक रन मारा था दोस्तों और दो ओवर डाल के दो विकेट लिया था। और डब्ल्यू अली, डब्ल्यू अली ने लास्ट मैच में एक बॉल पर जीरो रन और एक ओवर डाल के एक विकेट लिया था दोस्तों। और एम नदीम, एम नदीम ने लास्ट मैच में नहीं खेला था दोस्तों, थोड़ा इंजरी हो गया था, लेकिन ये मैच हंड्रेड परसेंट खेलेगा दोस्तों एम नदीम। और बॉलर्स में देखा जाए तो एच अली, डब्ल्यू अख्तर और एम हसन को। मैंने बॉलर्स में तीन बॉलर्स को पिक का पिक किया, इनका स्टार्स देखा जाए तो एच अली, एच अली ने लास्ट मैच में सात गेंद में सात रन मारा था दोस्तों और दो ओवर डाल के जीरो विकेट। डब्ल्यू अख्तर के बारे में बात करें जाए तो डब्ल्यू अख्तर लास्ट मैच नहीं खेला था दोस्तों, लेकिन ये मैच ये हंड्रेड परसेंट खेलेगा। और एम हसन, एन हसन ने लास्ट मैच में दो ओवर डाल के दो विकेट लिया था दोस्तों। मैंने बॉलर्स में तीन बॉलर्स को पिक कर लिया। और कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करें जाए तो मैंने कैप्टन में बनाऊंगा एम अली को और वाइस कैप्टन में एच बा एच बाहर को। दोस्तों एक बार मेरा टीम को देख लीजिए। मैंने विकेट कीपर में एक विकेट कीपर को लिया हूँ एस उसफ को, और बैट्समैन में देखा जाए तो मैंने चार बैट्समैन को पिक किया हूँ, के किली, एच बाहर, एच रिजवान और एम अली को। और ऑलराउंडर में देखा जाए तो मैंने तीन ऑलराउंडर को लिया हूँ, एम खान, डब्ल्यू अली और एम नदीम को। और बॉलर्स में देखा जाए तो मैंने तीन बॉलर्स को लिया, तीनों इंपॉर्टेंट बॉलर है दोस्तों, एच अली, डब्ल्यू अख्तर और एम हसन को। दोस्तों ये हमारा कोई फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको लाइनअप अनाउंस होने के बाद मेरे टेलीग्राम में मिलेगा, इसीलिए मेरे टेलीग्राम चैनल को जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, जो आपको ये टीम दिखाई दे रहे हैं, आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, लेकिन small league head to head three spot और फोर स्पॉट और फाइव स्पॉट्स में आप हंड्रेड परसेंट विन होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर और लाल वाला घंटी को जरूर दबाना। Thank you.